दोस्तो आज का वीडियो डेडिकेटेट है कैसी टेक्नलोजी पर जो पूरे वर्ल्ड को डॉमिनेट कर रही है और हर कोई opportunities का फाइदा उठाना चाह रहे हैं हाँ जी AI की बात कर रहा हूँ AI की पावर देखना चाहते हो आज आव वस दिखा दूँगा आज नियरली 77% डिवाइज आई पावर है यकीन नहीं होता ना बट आपको ये भी सुनकर यकीन नहीं होगा कि आज सिर्फ 34% लोगों को पता है कि वो डायरेक्ली AI का यूज कर रहे है बाकी लोगों को पता भी नहीं चलता है कि उनका डेली लाइफ में AI के साथ इतना interaction हो रह है कि global AI market boom कर रहे है और 2025 तक 190.61 billion dollars revenue टच करने वाला है बट जहां इतने लोगों का फाइदा है वहाँ business बनता है और इसलिए सारे अच्छे tools महेंगे हो गए है बट मैं आप से share करूंगा ऐसे tools जो या तो totally free है या फिर free plan में भी आपका काम हो सकता है इन tools के बारे में better work करते है सारे tools tried or tested है तो tension मतलो बस इन सारे tools के बारे में ध्यान से सुनो और इनका use करके अपनी life easy बना सकते हो आपको इस वीडियो में ऐसे दो tools का combination भी बताऊंगा जिनकी help से आप एक full video बना सकते हो बिना कुछ shoot किये so stay tuned क्यूंकि best 10 AI tools लेका रहे हो आपके लिए आज so without any further delay let's get started with a video तो tool number one है lexica.art तो हमारे पास काफी queries आये थी mid journey and stable diffusion AI tools के बारे में कुछ लोग को ये tools काफी complicated लगे use करने में so that's why एक far more simple but equally effective tool मैं आपको बता रहो जो online access कर सकते हो बस google पर जाकर lexica.art सेर्च करना है ये भी एक AI art generator है और ये वो सब कुछ बना सकता है जो आप imagine कर सकते हो अपने google account से login कर लो आप कोई भी prompt डाल सकते हो आपको जैसा भी चाहिए और ये आपको amazing art generate करके देदेगा for example यहाँ मैंने type किया baby elephant dancing on a car यहर वोट्स पे मत जाओ जानता हो काफी funny है लेकिन ऐसे prompts इसलिए दिखा रहा हो ताकि आप समझो की कितना potential है आप अपने हिसाब से diamond sense भी change कर सकते हो और बस generate पर click करना है within seconds आपको इतने creative and original art piece create करके मिल जाएंगे और एक fun चीज बता हो आप किसी famous personality से related prompts भी डा सकते हो for example मैंने type किया Taylor Swift doing laundry और देखो काफी amazing animation के साथ art ready कर दिया इसने एक और feature है जो लोगों को पता ही नहीं है छोटा सा option दिया हुआ है dimensions के पास यहाँ right में upload image का छोटा सा button है आप एक reference image add कर सकते हो और साथ में prompt दे सकते हो तो आपको और close to expected results आपरे social media marketers and content creators इस tool का use करके ads, thumbnails, memes, instagram, creatives और बहुत कुछ बना रहे है AI art बना कर उसको sale भी किया जा रहे plus students भी अपने presentations and projects को edge देने के लिए इस tool का use कर सकते imagination का खेल है और बस बाखी काम lexica.art करतेगा tool no 2 is super meme meme fever पूरी दुनिया पर सवार हो चुका है meme chat नाम के meme creation app के CEO ने बताया कि average लोग 50 to 60 minutes spend करते है उनकी app पर जिसमें daily total 1,10,000 से 1,20,000 memes बना जा रहे है so इस meme वेब पर write करने के लिए एक amazing AI tool है super meme इसमें आपको सिर्फ एक text type करना है और वो उसे meme में convert कर देगा और ऐसा नहीं कि सिर्फ आपके text को image में convert करेगा interesting image और meme trends के साथ आपके text को memes के form में present करेगा कई सारे options है scroll करते जाओ कुछ memes search में काफी funny है कुछ memes पर text को आप edit भी कर सकते हो और यहाँ gift meme generator का option है जो बहुत funny लगे मुझे तो भाई जिनको time नहीं है और अपना meme page बनाने की wish है this is your time it is just mind blowing how artificial intelligence ऐसे काम चुटकियों में कर दे रहा है जिनको खतम करने में घंटों का समय और human effort लगते थे इसलिए आजकाल time, money, effort सेब करने के लिए हर company AI का अपना best friend बना रही है ऐसे में हर जगा से एक ही सवाल सुनने मिलता है यार ऐसे तो AI कितने jobs खा जाएगा अगर ये worry and doubt आपके मन में भी रहता है तो आपको एक audio book suggest करता हो विल AI और chat GPT take our job ये कुकू FM पर हिंदी में available है और ये उन सब threats and real world issues को discuss and address करती है मैंने सुना और मुझे काफी insightful लगा इस platform को 2023 में 1.5 lakh से ज्यादा लोगों ने सुना है इनकी new original category में valuable topics जैसे motivation, UPSC, business, politics सबसे related हाजारो best selling books है स्क्रीन पर से अपनी आँखों को rest और दिमाग को knowledge देने का audio books अच्छा तरीका है दिन में कभी भी कही भी आप अपनी audio books सुन सकते हो अपना knowledge अपने साथ रख सकते हो note writing and sleep timers जैसे features का भी benefit उठा सकते हो skills या subscriber family के लिए first month subscription पर flat 50% discount मिल जाएगा आपको coupon code SS50 use करना है और 99 rupees की जगा सर्फ 49 rupees में आप unlimited audio book सुन पाऊगे link description में आपको मिल जाएगा this might just be your best 50 rupees spent tool number 3 is mobile.com next एक ऐसा tool है जिसको personal use या fun के लिए तो use कर ही सकते हो बट साथ ही कई तरह के professional use भी कर सकते हो ये है एक AI music generator so सारे music lovers, composers के साथ content creators and social media advertisers भी use कर सकते हैं आप अपने YouTube videos के लिए intro and outro music, real background music, presentations के लिए interesting audio या experimentation के लिए भी fun music create कर सकते हो mober.com पर जाकार आपको कई सारे genres, modes and activities के options मिलेंगे जो अपनी requirement के हिसाब से choose कर सकते हो, mix match भी कर सकते हो या फिर आप अपना एक prompt भी डाल सकते हो अगर अपने music को अच्छे से explain कर पाऊ और उसके हिसाब से track generate हो जाएगा आप free account से भी one minute तक का track create and share कर सकते हो अगर ये tool interesting लगा तो आगे एक और tool भी है आपके लिए जो इससे भी ज्यादा amazing है heads up rap lovers tool no.4 is replicate.com images restore करने के लिए कई platforms online available है पर क्या आपने कोई ऐसा AI website देखा है जो single website पर ही multiple restoration features offer करता है ये main reason है इस unique AI tools की list में हमने replicate.com को add किया है सबसे ज़्यादा famous है image restoration के लिए वो भी बताता हूँ क्यों इनकी website पर जाकर scroll down करो image restoration option चूज करो इसके बाद restoration के लिए भी multiple models available है आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो कि आपको किस model की help से images restore करनी है मान लो मुझे ये पुरानी photo restore करनी है मैं इस particular model को choose करूँगा और कुछ इस तरह अपनी photo upload करके restore करूँगा ये देखो picture का quality and condition as good as new और इसके results के बारे में काफी positive feedback होने मिला है आप एक model यूज करके photo improve करके फिर और दूसरे models का use करके भी experiment कर सकते हो इतने variety restoration option आपको मिले है आज तक एक ही AI tool में पर पहले इस्तेमाल करके फिर धन्यवाद करें tool no 5 is NVIDIA canvas हम सब के दिमाग में highly aesthetic and fantasy जैसे landscapes और ideas होते है लेकिन जब actually draw करनी की बारी आती है तो मेरी drawing कुछ ऐसी दिखती है तो अपनी imagination को real life में बिना paint brush उठाए लाना चाते हो तो आपके लिए ये tool है NVIDIA canvas Google पर search करके उनके website से आप download कर सकते हो इसमें यहां left में एक empty canvas होता है और right में photo canvas सबसे interesting बात है यहां यह brushes जैसे clouds, mountains, etc इसके बाद मेरा सबसे favorite part आता है आपको यहां से brush choose करना है और empty canvas पर उसको draw करना start करना है और आप site में देखो कि एक बहुत realistic और awesome version बनता नजर आएगा आप brush size change कर सकते हो final design करने के बाद variations भी देख सकते हो बहुत सुन्दर version बन जाते है fun ना मैं तो घंटो इस पर बैट के यह सब try कर चुका हो यह completely free F.A. और आपको realistic digital images build करनी है यहां से कर सकते हो अब bookmarks, gift papers, photos, posters, instagram and youtube के लिए various images बहुत कुछ create कर सकते हो देखो अपना वो time किया जब google stock photos वगरे पर जाकर अलग-अलग keywords डाल कर 400 से 500 results में एक से closest to expectation free and good quality photo ढूरनी पड़ती थी आप Nvidia Canvas और Lexica Art जैसे tools यूज करके कुछ seconds के अंदर एकदम अपनी requirement के हिसाब का art और photos निकाल सकते हो that's what we call the magic of AI tool no.6 is caliber यह tool images को AI videos में convert करते है Gmail account से login करना है और एक image upload करनी है आप अपनी Lexica पर create की image को भी use कर सकते हो इसके बाद आपको continue to prompt पर जाना है और type करना है जो आपको चाहिए वीडियो में हो आप अपने हिसाब से story बना सकते हो इसके बाद animation style चूज कर लो और settings में आप अपने art style को describe कर सकते हो for example आपको futuristic larger than life चाहिए इसके बाद आपको यहां लेफ्ट में voices पर tap करना है then create new voice पर इसके बाद हमें वो करना है जो जवी मेट की गीत को बहुत पसंद है 10 मिनिट तक बस आपको बोलते रहना है इस voice clip की help से आपकी clone voice बनेगी तो ध्यान रखो कि आप एकदम normal and natural voice में बात कर रहे हो best कोई book open करके पर लो 10 मिनिट जितना content easily बोल पाओगे फिर अपनी voice clip को अपने device में से access करके drag and drop करना है Descript पर Descript फिर उस clip को transcribe करेगा written content में और चाहो तो इसमें changes भी कर सकते हो और फिर submit training data पर click करना है इसके बाद Descript आपकी voice को clone करेगा तो 24 hours relax करो और एक बाद ready होने के बाद आप बस अपना text type करो और यह एकदम आपके जैसे voice में उसको read करेगा इससे आप monthly 1 hour जितना audio generate कर सकते हो free में जो I think कई सारे voice of words, real audio content and even podcast के लिए काफी है इस tool का help आप कई चीज़ों के लिए कर सकते हो जैसे Instagram Reels, YouTube voice of words, etc तो tool no.8 lumalabs.ai 3D videos का feel ही अलग होता है और ज्यादा realistic और interesting हो जाता है इसलिए 3D movies का हम सबको shock है क्योंकि वो screen का part ना होकर हमारी reality का part हो जाता है बट इतने realistic 3D के लिए महेंगे software, VFX सब कुछ use किया जाता है But what if मैं बोलू कि आप बस एक AI tool के help से किसी भी चीज़ को 3D में capture कर सकते हो आपको lumalabs.ai website search करनी है और यहां अपने Google account से login करना है इसके बाद एक video recording लेनी है किसी भी चीज़ की जिसको आप 3D में convert करना चाहते हो और आपका जो भी subject या object है उसके आसपास यह 2-3 बार shoot करो और make sure different angles भी shoot करो इससे आपका final product और better quality आएगा इसके बाद आप इस video को upload करते हो और इसको 3D में convert करते है क्या आप believe कर सकते हो यह 3D video lumalabs की help से create किया गया है But problem यह है कि lumalabs अभी सिर्फ iPhone users के लिए available है But don't worry Android users के लिए भी मैंने awesome platform धून आ है यह है Nerve Studio नाम का API इस API को install और use करे उसके उपर यह पूरा detailed github पर document content है मैं इसका link description में add कर रहा हूँ यहां से आप सब समझ सकते हो Tool number 9 is Uber Duck Rap music के crores of fans worldwide में है I know it is totally in trend अगर आपको rapping, singing या song writing का shock है तो आपके लिए एक बढ़िया website बता रहा हूँ देखो यह commercial use के लिए नहीं है सिर्फ fun के लिए है बट अगर आप एक rapper हो आपने कुछ lyrics लिखे है टेस्ट करना चाहते हो कि final outcome कैसा लगेगा तो experimentation के लिए इससे best tool नहीं मिलेगा आपको बस uberduck.ai पर जाना है get started पर tap करो Gmail account से sign in करना है फिर आपको text to speech का option choose करना है और यहां आकर आपको अपने lyrics टाइप करने है चलो एक और shortcut दे देता हो आप chat GPT को एक बढ़िया सा prompt देकर lyrics generate करने बोल दो experiment के लिए मैंने chat GPT में type किया था write funny rap lyrics about the cartoon dodemon ऐसे आप कुछ prompt देकर lyrics generate कर लो अपने हिसाब से change कर लो और बस uberduck पर डाल दो इसके बाद आप यहां पर voice choose कर सकते हो अपने rap के लिए कुछ popular rapper singers की voices भी choose कर सकते हो जैसे Eminem, Drake, Snoop Dogg etc यहां तो मुझे Oswald Cartoon and One Piece Anime के voice options भी दिख रहे है और बस आपको synthesize option पर click करना है और आप सुन सकते हो कि आपके बनाया lyrics एक actual song या rap में कैसे लगेंगे बहुत लगा मुझे यह आपको बस तरीके ढूनना है इसके साथ play करने के तूल नमर 10 chat GPT plugins हां मैं जानता हो कि chat GPT पूरी दुनिया को बता है यह unknown टूल नहीं है बट मैं आपको chat GPT के लिए दो ऐसे plugins बताने वाला हो जिनके बारे में किसी को नहीं पता है पहला है summary with chat GPT यह chrome extension की तरह work करेगा और बताता हूँ इसका magic जब भी कोई YouTube वीडियो देखोगे टॉप राइट में इस extension पर क्लिक करने के बाद chat GPT आपके लिए इस पूरे वीडियो को summarize करतेगा so students के लिए amazing है बढ़ आपको tutorials, informational and educational videos देखते वक्त बहुत काम आएगा दूसरा extension है AIPRM for chat GPT और यह chat GPT में आपको बहुत सारे prompt templates देगा उसमें आपको जो चाहिए वो सब enter करो and आपको कई गुना better results मिल जाएंगे है ना amazing तो दोस्तो यह थे वो unknown and underrated 10 AI2s जिने आप free में यूज़ करके कई different personal and professional tasks entertainment या even artwork कर सकते हो और हाँ दोस्तो SS50 coupon code यूज़ करके KUKUFM first month subscription पर अपना discount average जरूर कर लेना best audio books का मजा लो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया अगर आया तो मुझे comments में जरूर बताओ मैं इसका एक part 2 भी आपके लिए लेका रहूंगा मिलते है next video में तब तक के लिए bye bye and thanks for watching